पोटा बूंदी से संसद और लोकसभा स्पीकर ओम बेल्ला अपने संसदिये च्वेत्र प्रवास पर है इस दुरान उन्होंने कैम्प काराले में जनसुनवाई की ओम बेल्ला के जनता दर्बार में शहरी शेत्र के साथ साथ ही ग्रामिन अलाकों से भी बड़ी संख्या में लोक पहुँचे तो उन्होंने सभी की समस्याओं को सुना और मौके पर ही समाधान के आवशुक दिशानिर्देश दिये इसी के साथ ही ओम बेल्ला की पहल पर इस साल भी कोटा बुंदी में व्रक्षा रोपन कारिकरम एक अभियान के तौर पर किया जाएगा कोटा बुंदी छेत्र में करीब दो लाग पोधे लगाए जाएंगे आपकी जानकारी के लिए बता दें इससे पहले भी स्पीकरम बेल्ला की पहल पर कोटा में व्रक्षा रोपन को लेकर कई अभियान चलाए जा चुके हैं कि अभियान को लेकर समाज में जनांदरनों किसान खेत पर गाउं के अंदर फलदार पोधे लगाए ताकि इसकी फल की इंकम भी हो और प्रियान चुद हो शेर के अंदर जा जा रोड साइट है जो पार के वहाँ पर जितने पेड़ लगाएंगे उतनी प्रयावन शुद्धता रहेगे इसलिए पेड़ लगाने का व्यापक अभियान चलाए जाएगा मुझे लगता है कि सबके सामुई प्रयासों से हम कोटा पूदी को हरा बरा मना पाएंगे